आप सभी का स्वागत है हमारे इस चैनल पर, the Himalayan study YouTube channel पर। और इस वीडियो के माध्यम से महत्वपूर्ण सूचना है, 27 सितंबर को पीसीएस मेंस का एग्ज़ाम हुआ था और ये एग्ज़ाम हुआ था आपका हिंदी का, और ये पीसीएस की परीक्षा कराई गई थी उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की ओर से, यानी कि ये परीक्षा आपकी पीसीएस मेंस की परीक्षा थी। तो इसका आपको पेपर दिखाएंगे जो कि आज की परीक्षा में क्वेश्चन पूछे गए हैं। जो लोग नए हों हमारे इस चैनल पर, वह सब्सक्राइब करना ना भूलें हमारे इस चैनल को, ताकि आपको इसी प्रकार की महत्वपूर्ण वीडियो मिलते रहें। तो देखिए, आपको दिखाते हैं पीसीएस का जो मेंस का एग्ज़ाम हुआ है हिंदी का, इसका क्वेश्चन पेपर। तो देख सकते हैं आप, ये पीसीएस का हिंदी का पेपर है जो कि मेंस का है, और यह तीन घंटे का पेपर हुआ था और 150 नंबर का। और इसमें देख सकते हैं कि निम्नलिखित गद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़िए और नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। ये एक प्रकार से संक्षेपण होता है जो कि लिखने के लिए आता है पीसीएस मेंस में, यानी कि एक पैराग्राफ होता है और उसके नीचे आपको क्वेश्चन मिलते हैं। तो देखिए, इसमें दे रखा है, जैसे इसमें दे रखा है कि प्रस्तुत गद्यांश का भावार्थ अपने शब्दों में लिखिए और राजनीति की भाषा का लक्ष्य क्या होता है और उपयुक्त गद्यांश की रेखांकित पंक्तियों की व्याख्या कीजिए। तो ये दो पैराग्राफ पूछे गए हैं पीसीएस में। और देखिए, इसके बाद आपको दिखाते हैं कुछ क्वेश्चन पूछे आते हैं पीसीएस में हिंदी में। इसमें दे रखा है क्वेश्चन नंबर तीन में, नंबर एक क्वेश्चन है, अधिसूचना किसे कहते हैं? हिंदी प्रदेश के न्यायालयों में हिंदी के प्रयोग को अनिवार्य करने की एक अधिसूचना विधि मंत्रालय द्वारा दी गई है, इसका उपयुक्त प्रारूप तैयार कीजिए। और दूसरा क्वेश्चन आया है, परिपत्र किसे कहते हैं? जिलाधिकारी की ओर से जिले के सभी ग्राम प्रधानों के लिए सफाई व्यवस्था पर ध्यान रखने के लिए एक परिपत्र का प्रारूप तैयार कीजिए। और नंबर चार पे पूछे गए हैं विलोम शब्द। तो देख सकते हैं इसमें विलोम शब्द आए हैं, विरल आया है, शीर्ष आया है, सद्भाव, महत्ता और अवशेष। इसके बाद क्वेश्चन नंबर पाँच में पूछा गया है, निम्नलिखित शब्दों में उप यानी कि प्रयुक्त उपसर्गों का निर्देश कीजिए।
तो इसमें दे रखे अत्यंत निर्मीलन और निश्चल और दुर्दशा इसमें पूछा गया है। और सेकंड क्वेश्चन में दे रखा है इसमें निम्नलिखित शब्दों में प्रयुक्त प्रत्ययों को अलग कीजिए। इसमें प्रत्यय पूछे गए हैं। और इसके बाद क्वेश्चन नंबर छः में निम्नलिखित वाक्यांशों के लिए एक ही शब्द लिखिए। और इसके बाद क्वेश्चन नंबर सात आया है, निम्नलिखित वाक्यों को शुद्ध कीजिए। यानी कि इसमें वर्तनी आपकी पूछी गई है जो कि यानी कि अशुद्ध है, शुद्ध के लिए पूछा गया है। और इसके बाद जो क्वेश्चन है, निम्नलिखित शब्दों की वर्तनी का संशोधन कीजिए। तो इस प्रकार के क्वेश्चन पीसीएस में पूछे जाते हैं, जो कि आज का पेपर है मेंस का ये। और इसमें दे रखा है क्वेश्चन नंबर आठ में निम्नलिखित मुहावरों और लोकोक्तियाँ के अर्थ को लिखिए और उनका वाक्य में प्रयोग कीजिए। इसमें जैसे दे रखा है चूहे के चाम से नगाड़ा नहीं बजता, तो ये दे रखी हैं आपकी दस मुहावरे और लोकोक्तियाँ पूछी गई हैं। तो इसी प्रकार का पेपर हिंदी का आता है, मेंस का, पीसीएस का, जो कि उत्तर प्रदेश का है ये, जिससे आपको ये आइडिया लग जाएगा कि आगामी जो परीक्षा होंगी आपकी, अगर आप पीसीएस प्री पास कर लेते हैं तो हिंदी का पेपर आपको लगभग ऐसा ही मिलेगा, इसी पैटर्न पर आधारित होता है। और ये 150 नंबर का पेपर हुआ था। जो लोग नहीं हो हमारे इस चैनल पर वह सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो को लाइक कर दें आप लोग। पूरा वीडियो सुनने के लिए धन्यवाद।